नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में आपकी एक डिमांड को हमें क्लाइंट एक हमारा एक व्यूअर जो है हमें मैसेज किए थे कि थर्टी फोर्टी का एक नॉर्थ फेसिंग घर का जो है नक्शा दिखाना बोल के। सो आज की इस वीडियो में हम आपको वही नक्शा आज दिखाना चाहते हैं। अगर आपका भी कोई रिक्वायरमेंट रहा तो आप लोग हमें बता सकते हैं। एंड अगर आप नए हैं चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें आपका कोई खर्चा नहीं होता है। सो आज के इस वीडियो में हम तीस बाई चालीस का जो है प्लान दिखाना चाहता हूँ। ये पूरा फुल व्यू आप लोग देख लीजिएगा, इस तरह से दिख, दिख रहा है ना आप लोगों को, ये फुल व्यू है। इसके अंदर कंसिस्ट करता है एक हॉल है फर्स्ट ऑफ ऑल, सामने पार्किंग है हॉल, फिर उसके बाद kitchen cum dining area, puja room आ जाएगा, फिर बाथरूम एंड डब्ल्यू सी है, वाटर क्लोजेट है, separate bathroom separate toilet room लिया गया है और स्टेयरकेस दिया गया है सामने की तरफ। और इसके अंदर देखिएगा फर्स्ट आपको जैसे कि व्यूअर्स आप लोग देख रहे हैं ना अभी, हाँ स्टार्टिंग में पार्किंग आपको छः फीट वाइड मिल रहा है। सो नॉर्मल पार्किंग है, जैसा बाइक सिर्फ आप गेट खोल सकते हैं। अगर गेट खोलना है तो भी आप अंदर की तरफ ना लीजिएगा, उसके बदले जो ना बाहर की तरफ भी ले सकते हैं गेट, सो that कोई घर के अंदर आए तो उनको जो है ओपन करने में भी ईजी हो जाएगा। एंड हॉल का साइज़ यहाँ पर, उससे पहले मैं आपको स्टेयरकेस के बारे में बताना चाहता हूँ। उसके लिए छः इंच विड्थ लिया गया स्टेयरकेस और छः फीट विड्थ है, छः इंच का जो है दीवार है। एंड कॉलम का साइज़ नौ बाई नौ इंच का लीजिएगा कॉलम, इसका कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। एंड उसके साथ सेप्टिक टैंक भी उसके नीचे ही आ जाएगा। फिर यहाँ पर एक हॉल लिया हुआ है, हॉल का साइज़ आपको मिल जाएगा तेरह फुट बाई चौदह फीट में एक हॉल। बेडरूम नंबर वन जो है ना ग्यारह बाई दस फीट। अब हॉल से ही अंदर सीधा आप लोग चलते हैं पूजा रूम और kitchen cum dining area. Kitchen cum dining area जो दिया हुआ है तेरह बाई पंद्रह फीट। सो एल शेप में आप लोग किचन बिठा सकते हैं, डाइनिंग टेबल भी आप लोग इजीली बिठा सकते हैं और चाहे तो और एक अटैच टॉयलेट एंड बाथ भी बना सकते हैं, ऑप्शनल है। पूजा रूम यहाँ पर देखिएगा पाँच बाई चार फीट में और यहाँ पर जो आता है बेडरूम नंबर टू ग्यारह बाई दस फुट छः इंच में जो है दूसरा वाला बेडरूम आ रहा है। यहाँ पे दो विंडो ले लीजिएगा आप लोग। दो विंडो लेने से आपको कंटिन्यूस एयर सर्कुलेशन सब कंटिन्यू रहता है। एंड बाथरूम यहाँ पर आपको मिल रहा है, ये देखिएगा बाथरूम जैसे पूजा रूम के सामने एकदम ठीक, तो उस वहाँ पर क्या किया गया, दीवार लिया गया सो that कुछ और नहीं दिखता है। ओके, और सेपरेट डोर दिया हुआ है सात बाई चार फीट में बाथरूम के लिए और वेंटिलेटर भी लिया है। डब्ल्यू सी यानी कि वाटर क्लोजेट है, चार बाई तीन फुट छः इंच में जो वाटर क्लोजेट लिया हुआ है। ओके, इस तरह से एक सिंपल बेस्ट प्लान आज आपको हम दिखाएं। फिर उसके साथ और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, वो है बेडरूम नंबर वन। ठीक है, ये सब हो गया। अब, अब नेक्स्ट बात करते हैं इसका कॉलम का साइज़ क्या लेना चाहिए। सो व्यूअर्स देखिएगा, कॉलम का साइज़ आप लोग नौ बाई पंद्रह इंच का कॉलम लीजिएगा, आराम से आप लोग तीन मंजिला इमारत बांध सकते हैं। इस तरह के अगर आप प्लान बनाएं तो तीन मंजिल तक आप इजीली उठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आउटर जो वॉल रहता है देखो, वो आप नौ इंच का ले सकते हैं, आउटर वॉल नौ इंच लीजिएगा। और इनर वॉल जो रहता है, ग्राउंड फ्लोर रहा तो नौ इंच का ही लीजिएगा इनर वॉल भी। अगर आपके पास स्पेसियस जगह है तो कंजस्टेड करने, आ, करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग जो है ना नौ इंच का ले सकते हैं। एंड फिर इस तरह से बनाएगा और आशा करता हूँ आपको कुछ हेल्पफुल हुआ होगा मेरे ख्याल से। और इसका कुल मिलाकर इसका टोटल कॉस्ट ऑफ़ कंस्ट्रक्शन की बात करता हूँ। सो कॉस्ट ऑफ़ कंस्ट्रक्शन देखिएगा, इसमें आपको पंद्रह से बीस लाख रुपए इजीली चाहिए, तभी तो आप लोग बाँध सकते हैं। Because worker charge labour charge contractor charge engineer का चार्ज कभी इंक्रीज़ नहीं होता, मगर ये जो मटेरियल का चार्ज है, ये सब इंक्रीज़ होते रहता। तो ये था एक basic okay and okay thank you so much bye bye.